नमस्कुलार आप देख रहा है मारा स्पेशल प्रोग्राम नियूज रूम आपके साथ मैं हूँ अर्शिता आए रुकर लेते हैं मद्यप्रदेश की बड़ी खबरों की ओर मद्यप्रदेश चुनाव के लिए बीजपी न अपने घोशना पत्र को द्रस्टी पत्र नाम दिया है और इसके लिए जला मुख्यालाय और मंडल में सुझाव पेटी भी रखी चाएगी इन सुझाव पेटी और में लोग अपने सुझाव डाल सकते हैं जिसके बाद इस सरकार को अपने सौदेवाजी से क्यों गिराया कमलनाथ ने ट्वीट करते हुए ये कहा उन्होंने कहा कि जंता जो है सुझाव देने की वज़ाए भाजपा से सवाल करेगी और पूछेगी कि उन्होंने सौदेवाजी कर जंता की चुनी हुई सरकार को क्यों गिराया और मत कर आड़े हाथ हो लिया है बात करेंगे अगली खबर के बारे में जहां प्रदेश के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज के जूनियर डॉक्टर शनिवार को अनिश्रित कालीन हरताल पर चले गए हैं बे डॉक्टर बाला सरश्वती सुसाइट केस में कारिवाई नहीं होने से नारा आंध्रिप्रदेश, हर्याना, राजस्थान और बिहार से भी जूनियर डॉक्टर सपोर्ट कर रहे हैं अमरिसर मेडिकल कॉलेज में केंडल मार्च भी नकाला गया जूनियर डॉक्टर असोसियेशन भूपाल के अध्यक्ष डॉक्टर संकेत सीते ने बताया कि भूपाल, इंदौर, गौालियर, जवलपुर, रीबा और सागर के सरकारी मेडिकल कॉलेज में जूनियर डॉक्टरों की प्रदेश व्यापी अनिश्यत कालीन हर्टाल जो है शुरू हो गई है बात कर लेते हैं अगली खबर के बारे में जहां मध्यप्रदेश के किसानों के लिए महत्वपूर खबर सामने आई है जहां किसानों के पास समर्थन मूले पर मूंग और उड़द उपारजवन का आखरी मौका है क्योंकि मूंग और उड़द खरीदी की आखरी तारीक साथ अगस्त है मौका जाने से पहले किसान इस तारीक तक फसल बेच सकते हैं और खास बात यह है कि किसान अपनी सुविधा अनुसार कहीं पर भी स्लोट बुक कर मूंग की दाल को बेच सकते हैं वहीं प्रदेश के 32 जिलों में मूंग की खरीदी की जा रही है बता दे कि इस साल राज्य सरकार ने मूंग का समर्थन मूल्य जो है 7755 रुपे प्रती कुईंटल ते किया है हाली में MP किरशी मंतरी कमल पटेल ने ट्वीट कर लिखा था कि भाजपा सरकार किसानों के हित में निरंतर कारिय कर रही है मंतरी शिवरासिंग जोहान के नेतरत्व में हमने समर्थन मूल्य पर ग्रीश मकालीन मूंग एवं उड़द खरीदी की अंतिम तिथी को 31 जुलाई 2023 से बढ़ा कर किसान भाईयों बहनों के हित में 7 अगस्त 2023 तक करने का निर्णह लिया है बात कर लिए तें अंगली खबर के बारे में जहां जवलपुर के रामपुर इस्थत अगरवाल पेट्रूल पंप में बीती रात ग्राहकों न जम कर हंगामा कर दिया दरअसल दरजनों ग्राहक पेट्रूल पंप में पेट्रूल भरवाने के लिए पहुँचे थे लेकिन ग्राहकों की बाइक पेट्रूल पंप के थोड़े आगे जाकर ही बंद हो गई ऐसा सिर्फ एक ग्राहक के साथ नहीं हुआ बलकि 30-40 ग्राहकों के साथ ऐसी ही गटना हुई जिसके बाद कई ग्राहकों ने मेकैनिक को दिखाया वहीं जब बाइक के टैंक से बॉटल में पैट्रोल नकाला गया तब टैंक में पैट्रोल कम पानी ज्यादा नकला पेट्रोल पंप पर इसके बाद देर रात तक ग्राहकों ने हंगामा किया पेट्रोल पंप में मिलावटी पेट्रोल देने की सूचना पर गुरकपुर पुलस भी मौके पर पहुंची और ग्राहकों को इधर उधर करवाया गया लेकिन ग्राहक कारिवाई करने की मांग पर अ की गई और पेट्रोल सहत ग्राहकों की बॉटलों के भी सेंपल लिए गए बात कर लिते हैं मद्यप्रदेश के मौसम की जहां अगले हफते से मद्यप्रदेश के मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है आज शनिवार को ग्वालियर चंबल जिले के शिवपूरी दतियाप हिंड मोरेना और शिवपूर में भारी बारिश हो सकती है वहीं गवालियर चंबल सागर और रिवा संभाग में मध्यम से भारी बारिश का दौर अगले 48 घंटे तक चाली रहेगा अशनिवार को भी मौसम विभाग ने 50 जिलों में मध्यम से भारी बारिश की संभावना चत हाला कि कहीं कहीं हलकी से मध्यम बारिश का दौर भी देखने को मिल सकता है वहीं आज रेड औरेंज और यल्लू तीनों अलर्ट एक साथ जारी किये गए हैं फिलाल के लिए इतना ही ऐसी ही ताज़त अमाम ख़बरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हैं आप MP News के आइकन दबाना जरा भी न पूझे